हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? आई होप आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो देखिए, आज की वीडियो होने वाली है सेकंड सेमेस्टर के ऊपर, चाहे आप सोल से बिलोंग करते हो, एन सी से या रेगुलर के लिए, ठीक है। तो मोस्टली कई सारे मैसेज हमें मिल रहे थे कि सर रजिस्ट्रेशन किसे करवाना होगा, मोस्टली सोल के जो स्टूडेंट है, और Exam Form भी भरना है क्या, मतलब जो सेकंड सेमेस्टर का अगर एग्ज़ाम देना है क्या उससे पहले कोई Exam Form भी सबमिट कराना है या नहीं कराना है, तो उसके बारे में सारी अपडेट इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। देखिए, बेसिकली सेकंड सेमेस्टर वाले जो स्टूडेंट है वो नए हैं, मुझे पता है, क्योंकि अभी उन्होंने घर घर तक का ही रास्ता देखा, सोल तक का अभी तक उन्होंने रास्ता नहीं देखा। तो आने वाले कुछ टाइम पे जब ऑफलाइन क्लासेस आपकी शुरू हो जाएगी, जब आप कॉलेज आने आना जाना सीख जाओगे, आने जाने लगोगे, उसके बाद आपको सारी इन्फॉर्मेशन खुद ही पता चल जाएगी। बट हमारी कोशिश यही रही रहेगी कि उसके बावजूद भी हम आपकी हेल्प करते रहे, ठीक है। तो देखिए, पहली चीज़ तो सोल के स्टूडेंट है उनको मैं पहले बता दूं, उन्हीं के मैसेज सबसे ज़्यादा मिल लेते। सेकंड सेमेस्टर के जो सोल के स्टूडेंट हैं किनको रजिस्ट्रेशन करवाना वो आप सुन लीजिए। देखिए, मैं एक्चुअली कई मैसेज है, कईयों के रिप्लाई मिले व कईयों के नहीं दे पा रहे हम, क्योंकि मैसेज सेम है बहुतों के, ठीक है। तो देखिए, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी आपका हो चुका है, दोबारा बता रहा हूँ, सेकंड सेमेस्टर का जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो ऑलरेडी सोल, सोल से अगर आप बिलोंग करते हो, सेकंड सेमेस्टर में अगर आप हो तो आपका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो, हो रखा है। अब पता कैसे चलेगा? पता दो मेथड से चलेगा। पहला, जो आपकी फ़ी रिसिप्ट है, जो फ़ी स्लिप आपको मिली हुई है, उस पर आपके सब्जेक्ट मेंशन है, दो डंडे करके होंगे, दो लाइन्स ही होगी, वही आपके सेकंड सेमेस्टर को इंडिकेट कर रहा है कि वो आपके सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट है। दूसरा, फ़ी रिसिप्ट पे आपका अगर नहीं है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। एक वीडियो हमने लास्ट वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे अपना एडमिशन या रजिस्ट्रेशन कैसे चेक करें कि हुआ या नहीं हुआ। सिंपली आपको अपने डैशबोर्ड पे जाना है, लॉगिन करना है, लॉगिन करने के बाद प्रोफाइल में जाना, प्रोफाइल में वहाँ पे कोर्स का ऑप्शन होगा, कोर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना, वहाँ पे आपके सारे सब्जेक्ट शो कर जाएंगे, सेकंड के भी और फर्स्ट के, ठीक है। तो देखिए, जिनके रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं ऑलरेडी आपके, जिनके सब्जेक्ट शो कर रहे हैं, उनको अब कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है। दोबारा बता रहा हूँ, जिनके सब्जेक्ट उनकी प्रोफाइल के अंदर शो हो रहे हैं उनको रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है। डैशबोर्ड पे जाके चेक कर लेना, बेशक फ़ी रिसीप्ट पे शो होते हो या नहीं होते हो, बट आपके प्रोफाइल के अंदर ज़रूर आपके शो हो गए, ठीक है। दूसरी चीज़, कई ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके प्रोफाइल में भी शो नहीं हो रहे, ना फ़ी रिसीप्ट पे शो हो रहे। एक्चुअली ये प्रॉब्लम तब होती है जब आपने एडमिशन लिया होगा तो आपने या तो सेकंड सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट है उन्हें मेंशन नहीं किया होगा, या कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से वो ग्लिच आ गया वहाँ पे। ऐसे में क्या होगा, ऐसे में दो चीज़ होगी, या तो सोल आपको मौका देगा, एक रजिस्ट्रेशन लिंक आपको दे दे, दे देगा कि आप अपने सब्जेक्ट चूज़ कर लीजिए, वरना सोल ऑटोमेटिकली खुद ही अपने अपने दिमाग से आपके जो सब्जेक्ट है या तो उनको चेंज कर, कर देगा, क्योंकि कई स्टूडेंट हैं जिनके सब्जेक्ट चेंज हुए सेकंड सेमेस्टर के, या तो खुद ही आपको चूज़ करके दे दे देगा। मतलब कि चांसेस कम है कि आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन का मौका मिले। तो कुल मिला के बात यह है कि सेकंड सेमेस्टर के जिन जितने भी ऐसे स्टूडेंट जिनके प्रोफाइल के अंदर सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट अपडेट है, मेंशन है, उनको अब कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है, कंफर्म है। आज हमने अब पता किया तो उनका साफ कहना है कि जिनके शो नहीं हो रहे उनको भी हम ऑटोमेटिकली चूज़ करके दे देंगे, वरना लिंक उनके डैशबोर्ड पे जल्दी हम अवेलेबल करवा देंगे। ठीक है। अब दू, दूसरी चीज़, कई स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर जो एग्ज़ाम फॉर्म भी वगैरह फिल भी करना पड़ेगा क्या हमें, जैसे हम एग्ज़ाम देंगे क्या एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना पड़ेगा क्या सेकेंड सेमेस्टर के लिए? जी नहीं, सोल में अगर आप पढ़ते हो तो आपको कोई एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरना है। अगर आप सोल में पढ़ते हो तो आपको कोई भी एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरना है। आपने जब एडमिशन लिया था, जो आपके चार हज़ार चालीस रुपये आपने दिए थे, वो दोनों सेमेस्टर की आपने फ़ीस ऑलरेडी पे कर दी थी। अब आपको कोई भी एग्ज़ाम फॉर्म एक्स्ट्रा नहीं भरना है। ठीक है। अब देखिए, अब जो एन सी वेब की स्टूडेंट है, क्या आपको रजिस्ट्रेशन कराना है? जी हाँ, आपका रजिस्ट्रेशन होगा, सिर्फ आपके एग्ज़ाम फॉर्म ही पे, मतलब आपको सिर्फ एग्ज़ाम फॉर्म ही की फ़ीस ही ओनली पे करनी होगी। एग्ज़ाम फॉर्म की जो फीस होती है, मतलब एग्ज़ाम फॉर्म होता है, सिर्फ आपको वो ही भरना होगा, बाकी आपके भी सब्जेक्ट है वो ऑटोमेटिकली आपके कॉलेज चूज़ कर देंगे आपके लिए। ठीक है। तो सोल के स्टूडेंट को एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरना है, रेगुलर और एन सी वेब की जो स्टूडेंट है उनको एग्ज़ाम फॉर्म भरना है, और सोल के स्टूडेंट को अब कोई रजिस्ट्रेशन फ़िलहाल नहीं कराना है जिनके भी प्रोफाइल में सब्जेक्ट अपडेट हो गए हैं। तो ठीक है, अब परेशान मत होना, बार बार यही सेम क्वेश्चन स्टूडेंट के आते हैं, सर क्या रजिस्ट्रेशन कराना है, सर नहीं कराना है। सिंपल है, प्रोफाइल में जाइए, प्रोसेस की वीडियो पूरी ऑलरेडी बना चुका हूँ मैं, स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसीजर बताया भी है कैसे आपको अपने सब्जेक्ट देखने हैं। लिंक उस वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ठीक है, देख लेना। प्रोफाइल में अगर आपके सब्जेक्ट अपडेट है तो अब आपको कोई रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है। अब देखिए, कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो सब्जेक्ट चेंज भी कराना चाहते हैं, तो मैं उनसे यही कहूँगा फ़िलहाल चेंज के लिए सोल की तरफ से कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। बहुत मुश्किल है कि सोल इस बार आपको चेंज करने का मौका दे, ठीक है, क्योंकि आप ऑलरेडी सब्जेक्ट ऑल चूज़ कर चुके हो। अब ऐसा तो है नहीं कि आप आपको ले लेनी थी पॉलिटिकल साइंस और आपने ले ली इकोनॉमिक्स, तो उस टाइम पे तो आपने खुद ही अपने डिसाइड किए होंगे ना सब्जेक्ट। तो मैं आपसे दोबारा यही कहूँगा, फ़िलहाल सब्जेक्ट कैसे चेंज होंगे इसके लिए वेट करो अभी, क्योंकि वैसे सब्जेक्ट चेंज करने के दो ऑप्शन होते हैं, एक तो ऑनलाइन होता है, एक ऑफलाइन होता है। ऑनलाइन बिल्कुल अवेलेबल नहीं है, ऑफलाइन भी बिल्कुल अभी अवेलेबल नहीं है। अगर नहीं होते तो जो सब्जेक्ट अभी आपको मिले हुए सेकेंड सेमेस्टर में उनको ही स्टडी करके आपको एग्ज़ाम देना होगा। ठीक है, वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। सोल के स्टूडेंट को कोई एग्जाम फॉर्म नहीं भरना है। Thank you so much.